ओके सो यहाँ पे हमको यूज़र सेव करने के लिए एक स्कीमा बनाना है, मॉडल बनाना है। ओके तो देखेंगे क्या करना है। मोंगूस, यहाँ पे मैं सर्च कर रहा हूँ mongoose J S docs guide dot com पे आ चुका हूँ, डॉट एच टी एम एल पे। यहाँ पे देखेंगे define your schema. Okay, guide में अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे स्कीमाज है, तो यहाँ पे देखोगे स्कीमा क्रिएट करना, डिफाइनिंग योर स्कीमा। तो जब भी हम किसी हमें कोई डेटा सेव करना है तो पहले हम उसका डिज़ाइन क्रिएट करते हैं कि मान लीजिए एक ये ऑब्जेक्ट है तो ब्लॉग स्कीमा है, तो ब्लॉग का जो डेटा है वो कैसा हमको दिखेगा, टाइटल किस टाइप का होगा, स्ट्रिंग टाइप का, ऑथर क्या है, स्ट्रिंग है, बॉडी स्ट्रिंग है, ओके, डेट है, ये डेट टाइप का है। तो हम एक स्कीमा डिज़ाइन कर रहे हैं, एक टेम्पलेट बना रहे हैं कि हमारा जो डेटा है वो कुछ इस तरीके से दिखने वाला है। तो ये स्कीमा हमने क्रिएट किया है, ऐसे स्कीमा क्रिएट करके हम आप ब्लॉग स्कीमा में असाइन किया। ना इस ब्लॉग स्कीमा की हेल्प से हम एक मॉडल ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। तो एक मॉडल बनाते हैं एक तरीके से, आप समझ लो क्लास है। तो हमने मोंगूज डॉट मॉडल क्रिएट किया तो हमको यहाँ पे एक ब्लॉग मिला, इस ब्लॉग के हम ऑब्जेक्ट बना सकते हैं और उसको हम सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो आ, यहाँ पे ब्लॉग बनाया कॉन्स्ट ब्लॉग, इसको इन्होंने आगे सेव किया होगा। तो यहाँ पे जैसे ये मॉडल, तो ये मॉडल क्रिएट किया तो मॉडल का न्यू मॉडल करके एक ऑब्जेक्ट बना लिया, हमको एक डॉक्यूमेंट मिला, डॉक्यूमेंट डॉट सेव किया तो ये डॉक्यूमेंट सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से हम यहाँ पे काम करते हैं। तो हमें स्कीमा पहले क्रिएट करना पड़ेगा। ओके, तो स्कीमा और मॉडल्स, तो इसके लिए हम अलग से एक फाइल क्रिएट करेंगे, आ, हम अलग से एक फोल्डर क्रिएट करेंगे। जैसे हमने डीबी क्रिएट किया तो यहीं पे मैं ओपनली एक फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ, उसको मैं कह देता हूँ मॉडल्स। ठीक है, तो मैंने उसको कहा मॉडल्स। अब यहाँ पे मैं सारे मॉडल्स रखूँगा, तो मैंने एक फाइल यहाँ पे ऐड किया यूज़र डॉट जे एस। इस यूज़र डॉट जे एस के अंदर हम यूज़र मॉडल रखने वाले हैं। तो जो यूज़र मॉडल है उसी के अंदर मैं एड्रेस मॉडल भी रखूँगा। ओके, तो यहाँ पे हमें मॉडल क्रिएट करना है। तो मॉडल कैसे क्रिएट करते हैं, यहाँ पे देखो डिफाइनिंग योर स्कीमा। तो पहले हमें स्कीमा क्रिएट करना है, तो क्या करेंगे, पहले मोंगूज को इंपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पे इंपोर्ट मोंगूज फ्रॉम मोंगूज, हम यहाँ पे जेएस पे काम कर रहे हैं तो हम रिक्वायर का यूज़ कर देंगे यहाँ पे। तो मैंने कहा कॉन्स्ट मोंगूज और यहाँ से मुझे इंपोर्ट करना है, तो मैंने कहा रिक्वायर और यहाँ पे मैं लिखूँगा मोंगूज। ओके, मोंगूज। अब यहाँ पे हमने स्कीमा को इंपोर्ट करना है, तो मोंगूज से हम स्कीमा को इंपोर्ट कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पे मैंने लिखा कॉन्स्ट इक्वल, यहाँ पे मैंने लिखा मोंगूज और यहाँ पे मुझे सजेशन मिल जाएगा इसलिए मैंने उसको एम्प्टी छोड़ा है। ये मैंने कंट्रोल स्पेस प्रिंट प्रेस किया तो यहाँ पे देखो मुझको सजेशन मिल रहा है स्कीमा का, ये आ गया स्कीमा, मैंने इंपोर्ट कर लिया। अब मुझे यहाँ पे ब्लॉग स्कीमा है यहाँ पे, तो मैं यूज़र स्कीमा क्रिएट करूँगा। तो मैं इसको यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर के ये करता हूँ। ठीक है, तो हमने एक स्कीमा जो हमारे पास क्लास है इसका मैंने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया। ओके, तो मैं इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ, ये किया। ठीक है, तो ब्लॉग स्कीमा को मैं कह देता हूँ यूज़र स्कीमा और यहाँ पे न्यू स्कीमा, तो ये बनाया मैंने न्यू स्कीमा कॉल किया। इसको मुझे ऑब्जेक्ट पास करना है, इस ऑब्जेक्ट के अंदर सारी इन्फॉर्मेशन रहेगी। तो फॉर एग्जांपल आप चाहते हो फर्स्ट नेम, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा फर्स्ट नेम। फर्स्ट नेम का क्या टाइप है, तो यहाँ पे हमने कर दिया ये स्ट्रिंग टाइप का। तो इस तरह से हम यहाँ पे स्कीमा डिफाइन करते हैं। पर हमारे पास बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होने वाली हैं, तो मैं यहाँ पे कुछ यूटिलिटीज़ आपको दिखाऊंगा, कुछ टूल्स हैं जिसकी हेल्प से हम ये बहुत फास्ट यहाँ पे इसको कर सकते हैं। ठीक है, तो एड्रेस ऑब्जेक्ट हमारे पास जो कि बहुत बड़ा एड्रेस ऑब्जेक्ट है, बहुत सारा डेटा, तो हम अगर इस तरह से बैठ के टाइप करते रह गए तो बहुत यहाँ पे हमारा टाइम जाने वाला है। तो मैं कुछ यूटिलिटी आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कैसे आप बहुत फास्ट यहाँ पे काम कर सकते हो, ठीक है। तो पहले तो मैं आपको दिखाता हूँ जेसन फॉर्मेटर, जहाँ पे हम अपना जेसन डिज़ाइन करेंगे कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो हमारा ऑब्जेक्ट कैसा दिखने वाला है, ठीक है। तो जेसन फॉर्मेटर आप सर्च करोगे, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जेसन को फॉर्मेट करने की। तो ये एक वेबसाइट है JSON formatter dot Crucius concept dot com, ठीक है। तो इसको मैं आप डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मैं यहाँ पे पहले एक जेसन लिख लेता हूँ कि मेरा जो जेसन ऑब्जेक्ट है, मेरा जो ऑब्जेक्ट है यूज़र ऑब्जेक्ट, वो कैसा दिखने वाला है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया कि मेरा जो यूज़र ऑब्जेक्ट है उसमें एक फर्स्ट नेम होगा, फर्स्ट नेम का कुछ भी वैल्यू डाल दो अभी आप, ये आ गया मेरा फर्स्ट नेम। इसके बाद मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया लास्ट नेम और इसका वैल्यू मैंने यहाँ पे दे दिया अपना लास्ट नेम, कॉमा और क्या रखना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिखा मैं अपना एक ईमेल देना चाहता हूँ। यहाँ पे ईमेल में मैं डाल देता हूँ Virendra at Gmail dot com. इसके बाद मैं एक पासवर्ड रखना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिखा password one two three four five six seven eight nine zero, ये पासवर्ड दे दिया। इसके बाद मैं एड्रेस रखना चाहता हूँ, यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया A D D R W S address, और एड्रेस एक ऑब्जेक्ट होने वाला है। तो एड्रेस के अंदर क्या क्या इन्फॉर्मेशन है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन रहेगी, तो वो इन्फॉर्मेशन मैं लेके आऊँगा मैप माई इंडिया के डॉक्यूमेंटेशन से। हमको जो एड्रेस जो मैप देने वाला है वो किस फॉर्मेट में होने वाला है, तो वो हमको वहाँ से मिल जाएगा। तो अगर मैं अभी प्रोसेस बटन पे क्लिक करता हूँ तो देखो मेरे को ये एक जेसन रिटर्न करता है, प्रॉपर जेसन ऑब्जेक्ट जो कि फॉर्मेटेड है, ये फॉर्मेटेड नहीं है, ठीक है, ये फॉर्मेटेड जेसन है। तो इस जेसन की हेल्प से मैं मोंगूस का जो स्कीमा है वो क्रिएट कर सकता हूँ। मेरे पास एक और वेबसाइट है, तो मेरे पास ये वेबसाइट है, यहाँ पे ट्रांसफॉर्म डॉट टूल्स, ठीक है, यहाँ पे आप आ जाओगे तो यहाँ पे देखो सर्च कर सकते हो आप। मैंने कहा जेसन, जेसन टू मोंगूज, यहाँ पे मैंने लिखा मोंगूज स्कीमा, तो यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अपना आप जेसन फॉर्मेट कर दो, आपको उसका स्कीमा मिल जाएगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल चीटिंग नहीं है, ठीक है। आप कुछ लोग कहते हैं मैं कॉपी पेस्ट मार देता हूँ, तो इससे मेरा टाइम बचता है। आप ज़िंदगी भर टाइप थोड़ी ना करोगे, एक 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 अक्षर का टाइप करते रहोगे, नहीं। हमको अपना काम करना है। स्टार्टिंग में जब आप बिगनर हो तब आप सीखने के लिए करते हो, ठीक है, लेकिन आप जब आप काम करने लगोगे तो फिर ये सारी चीज़ें नहीं करूँगा मैं। इतना टाइप करूँगा तो मेरा पाँच मिनट का वीडियो मोंगू का, मोंगूस का स्कीमा बनाने में ही निकल जाएगा, तो मैं ये नहीं कर सकता, ठीक है। तो इससे आप बोर हो जाओगे और कुछ नहीं। तो मैं ये कुछ टूल्स आपको दिखा रहा हूँ जिससे आप अपना काम बहुत तेज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे जेसन क्यों बनाया, इसलिए बनाया ताकि मैं इसका यहाँ पे मोंगूज मॉडल क्रिएट कर सकूँ, ठीक है। तो यहाँ पे इतना जितना मैंने डिस्कस किया इतनी देर में मैं इस आ, इसके लिए बना देता मोंगूज का जो स्कीमा है वो बना देता, ठीक है। लेकिन मैंने अभी आपको ये बताया क्योंकि अभी तो ये बहुत छोटा ऑब्जेक्ट है, कल को बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट आएगा। तो अभी देखो बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट अब मैं लेके आने वाला हूँ, उसका मोंगूज स्कीमा बहुत एक मिनट में बना दूंगा, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे सर्च करूँगा map my India, map my India geo coding API, ठीक है। जियो कोडिंग एपीआई का डॉक्यूमेंटेशन मैंने ओपन किया, तो यहाँ से मुझे पता चलेगा कि एड्रेस ऑब्जेक्ट कैसा दिखने वाला है। स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखो ये जेसन है, तो ये एड्रेस ऑब्जेक्ट है, जेसन हमको रिटर्न करेगा इसके फॉर्म में, इस फॉर्म में हमको जो वेबसाइट है ये हमको रिटर्न करेगा डेटा। तो एक एड्रेस ऑब्जेक्ट आपको यहाँ से कॉपी करना, तो एक एड्रेस ऑब्जेक्ट मतलब एक करली ब्रैकेट से दूसरे करली ब्रैकेट क्लोजिंग तक, तो ये एक ऑब्जेक्ट है एड्रेस ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो इस यूज़र का जो एड्रेस है यहाँ पे, एड्रेस के अंदर ये वाला ऑब्जेक्ट यहाँ पे हम पेस्ट करेंगे। तो देखो ये हो गया, <clears throat> ठीक है। तो यहाँ पे first name, last name, email, password, then address, address object, ठीक है। प्रोसेस बटन पे क्लिक किया, तो यहाँ पे आ गया पूरा एड्रेस ऑब्जेक्ट जेसन के फॉर्म में। कॉपी करने के लिए मैं इस कॉपी बटन पे क्लिक करूँगा, कॉपी किया। नाउ वापस आएंगे ट्रांसफॉर्म वेबसाइट पे, यहाँ पे मैं सारा कुछ रिमूव करके उसको पेस्ट करूँगा। तो यहाँ देखो ये पूरा जो एड्रेस है, कोई मोंगूस स्कीमा है वो मेरा क्रिएट हो चुका है। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, जब एड्रेस के अंदर एड्रेस होता है तो उसको हम कहते हैं स्कीमा के अंदर है स्कीमा। तो इस स्कीमा को मैं अलग से भी क्रिएट कर सकता हूँ, ठीक है। तो एक काम करते हैं, मैं इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ और मैं सिर्फ एड्रेस स्कीमा क्रिएट करता हूँ। तो ये जो ऑब्जेक्ट है उसको मैं कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करूँगा तो यहाँ से मेरे को एड्रेस स्कीमा मिल जाएगा। तो इस एड्रेस स्कीमा को मैं कॉपी करके यहाँ पे एड्रेस स्कीमा क्रिएट कर सकता हूँ। तो एक और स्कीमा क्रिएट कर लेते हैं। हमने कहा const address schema is equals to address schema is equals to, हमने कहा न्यू स्कीमा, न्यू स्कीमा एक कॉल किया, इसके अंदर हमें ऑब्जेक्ट पेस्ट करना है। तो जब मैंने एड्रेस स्कीमा कॉपी किया था मैंने उसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया, तो ये बन गया यहाँ पे एड्रेस स्कीमा, ठीक है। ये देख सकते हो, एक मिनट भी नहीं लगा और मैंने एड्रेस स्कीमा को कॉपी पेस्ट कर दिया प्रॉपर, ठीक है। और बिल्कुल इसमें कोई गलती नहीं होगी। देखो अगर आप टाइप करोगे तो हो सकता है फॉर्मेटेड एड्रेस में आप ए छोटा कर दो, ये छोटा बड़ा कर दो, तो जब आप एपीआई को सब डेटा सेव करोगे तो प्रॉब्लम करेगा, सेव नहीं होगा डेटा। तो इसमें क्या गलतियाँ भी आपकी कम होती हैं, ठीक है। नाउ यूज़र स्कीमा चाहिए मुझे, तो यूज़र स्कीमा के लिए मैंने यहाँ पे इसको कॉपी किया हुआ है, तो यहाँ से मैं अभी एड्रेस को रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। ये मैंने एड्रेस को यहाँ से रिमूव कर दिया, ये रहा एड्रेस, इसको मैं यहाँ से रिमूव करूँगा। क्लोज किया, फॉर्मेट प्रोसेस किया, तो यहाँ पे एक यूज़र ऑब्जेक्ट आ चुका है। इस यूज़र ऑब्जेक्ट को हम कॉपी करेंगे क्योंकि अभी जेसन है, तो जेसन को मैं यहाँ पे पेस्ट करके इसके लिए स्कीमा क्रिएट कर सकता हूँ। तो ये आ गया मेरा स्कीमा। नाउ वापस आएंगे इस स्कीमा के अंदर, हम इसको यहाँ से रिमूव करके इसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे, सेव किया तो ये हो गया, ओके। नाउ यहाँ पे देखो कि कोई एड्रेस नहीं है, तो मैं आगे एड्रेस भी ऐड कर सकता हूँ मैनुअली। तो मैंने कहा एड्रेस, और यहाँ पे हम डायरेक्टली स्कीमा पास कर रहे हैं, तो एड्रेस का स्कीमा कहाँ है, तो ये रहा एड्रेस का स्कीमा, यहाँ पे एड्रेस स्कीमा, तो उसको मैं एड्रेस स्कीमा डायरेक्टली यहाँ पे पास कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं पास करूँगा एड्रेस स्कीमा। तो इस तरह से हमने यूज़र स्कीमा क्रिएट कर लिया, यहाँ पे हमने एड्रेस स्कीमा क्रिएट कर लिया, ओके, ये हो गया। अब हम यहाँ पे क्रिएट करते हैं मॉडल। तो मॉडल कैसे क्रिएट करना है, तो यहाँ पे देखो स्कीमा रेडी है। मॉडल क्रिएट करने के लिए यहाँ पे हम mongoose डॉट मॉडल करते हैं, इसका एक नाम होता है, इसको हम स्कीमा पास करते हैं, तो यहाँ पे हमें एक मॉडल मिलता है जो कि हम कहते हैं कि जस्ट एक क्लास जैसा है, तो क्लास है तो हम इसको कैपिटल से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो कैसे करेंगे, तो हमने यहाँ पे लिखा const user is equals to, हम यहाँ पे कहेंगे mongoose डॉट मॉडल, मॉडल को पास करना है एक नेम, तो हमने यहाँ पास कर दिया यूज़र, इसका नाम है, स्कीमा क्या है तो यूज़र स्कीमा।
ओके, तो ये हो गया। एड्रेस के लिए मॉडल हमने क्रिएट इसलिए नहीं क्योंकि हम एड्रेस का ऑब्जेक्ट नहीं बनाएंगे, हम डायरेक्टली यूज़र का ऑब्जेक्ट बना के उसको एड्रेस पास करेंगे, इसलिए हमने डायरेक्टली इसका बस यहाँ पे मॉडल क्रिएट किया। इसको मैं एक्सपोर्ट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट और यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ यूज़र। ओके, तो ये आ गया। हम इसको अब कहीं पे भी इंपोर्ट कर सकते हैं यूज़र्स को। चलते हैं इंडेक्स डॉट जे एस में और इसको एक बार इंपोर्ट करके यहाँ पे जस्ट इंपोर्ट करते हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा const curly bracket open close, यहाँ पे मैंने लिखा रिक्वायर, रिक्वायर और dot slash model slash user. यहाँ पे मुझे सजेशन मिलेगा या या यूज़र, तो हमने यहाँ पे यूज़र को इंपोर्ट किया हुआ है। ओके, तो अभी आपको कंपास में अगर आप जाके देखते हो मोंगोडीबी कंपास में, तो वहाँ पे आपको यूज़र जैसा कुछ भी नहीं मिलेगा, क्योंकि जब तक हम कोई डेटा इसमें इंसर्ट नहीं करते हैं तब तक हमको कुछ भी नहीं मिलता है। जैसे ही मैं डेटा इसमें इंसर्ट करूँगा आपको वहाँ पे देखने मिलेगा कि एक ऑब्जेक्ट है जो कि डेटाबेस में सेव होगा। तो अभी जस्ट हमने यूज़र मॉडल क्रिएट किया, डेटा सेव नहीं किया है। ठीक है, तो I hope आपको ये जो यूटिलिटी कुछ वेबसाइट्स है मैंने आपको बताई कि जेसन को फॉर्मेट कैसे कर सकते हो, ये हम यहाँ पे बहुत ईजिली कैसे बहुत बड़े ऑब्जेक्ट को यहाँ पे हम मॉडल में कन्वर्ट कर मोंगूज में कन्वर्ट कर सकते हैं, मोंगूज के स्कीमा में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अगर मैं इसको टाइप करता तो हो सकता है फर्स्ट नेम का जो ये की है ये कहीं धोखे से चेंज हो जाता कैपिटल लेटर या फिर स्मॉल लेटर में। तो ये गलतियाँ आपकी यहाँ पे होने के चांसेस बहुत कम है और इससे आपका जो काम है वो काफ़ी तेज़ होता है। ठीक है, I hope आपको चीज़ समझ में आई होंगी। तो अभी हम डेटा सेव करेंगे, मतलब एक एपीआई क्रिएट करेंगे, एक एंड पॉइंट क्रिएट करेंगे एड्रेस को सेव करने के लिए। देखेंगे हम इसको नेक्स्ट वीडियो में। ओके, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो। I hope आपको वीडियो पसंद आ रहे होंगे। Thanks for watching.